हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। तो आज सुबह सुबह आप सबको मैं बताया कि मेरी एरोवाना अब नहीं रही। तो ये जो आप चार फीट का मेरा टैंक देख रहे हैं जिसमें ऑस्कर, ग्रीन टेरर और पैरेट फिशेज है, आ, ये एक चार फीट का टैंक है हमारे पास। और दूसरा मैं आपको चार फीट का टैंक दिखाता हूँ, ये रही, जिसमें अभी सिंगल सी एक गोल्ड फिश मैं रखा हूँ। ये पूरा खाली है, इसी में एरोवाना थी। और एरोवाना मैं आपको दिखा देता हूँ लास्ट टाइम, जो कि इसमें होगी और शायद मर गई है। ये रही एरोवाना, ये देख सकते हैं। अब इसे मैं वापस या तो मिट्टी में गाड़ दूंगा या फिर प्लांट वगैरह में डाल दूंगा। इसके अंदर एक पैरेट भी है, इस पैरेट को मैं अब निकाल लूँगा। तो ये मेरी एरोवाना जो आप देख रहे हैं, ये अब नहीं रही। Two hundred, two thousand five hundred की ये फ़िश थी और आप देख सकते हैं ये साइज वगैरह सब सही थी। इसकी टेल देख सकते हैं कट गई है। तो फर्स्ट बैड एक्सपीरियंस मेरी एरवाना के साथ हो गया है। मैं अभी तक एक भी बार रखा नहीं था और पता नहीं किस वजह से मर गई। या तो दो रीज़न हो सकता है, मैं जो अभी तक सीख पाया, दो रीज़न हो सकता है। या तो इस पर पैरेट फिशेस अटैक की है, दूसरा रीज़न ये आठ जब से आई थी एक, एक भी दिन खाई नहीं थी। ये दो रीज़न हो सकता है मेनली। तो चलिए मैं इसे फ़िलहाल पानी में ही डाल देता हूँ, वापस वीडियो बनाने के बाद मैं इसे मिट्टी में डाल दूंगा, ठीक है। इसमें पैरेट फिशेज है हमारी, इसे मैं अब रिमूव करने वाला हूँ। ये है मेरी पैरेट, देख सकते हैं इसके अंदर। तो अब आप सब सजेस्ट कीजिए कि इस वाले टैंक में मैं कौन सी फिशेज रखूं। मेनली ये वीडियो बनाने का मकसद यही है। एरवाना तो अभी मैं लाने वाला नहीं हूं जब तक मैं और अच्छे ढंग से उसको सीख ना लूं, ठीक है। एरवाना तो अभी आएगी नहीं। तो इसमें मैं दो तीन ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि अभी देखिए एक चार फीट का टैंक यहाँ है, एक चार फीट का टैंक यहाँ है, दो हो गया। एक चार फीट का टैंक यहाँ पे आएगा, तीन चार फीट का टैंक हो जाएगा। एक हमारे पास तीन फीट का टैंक है जिसमें ऑलरेडी जाइंट गोरामी है। तो जो एक और चार फीट का टैंक आएगा जो यहाँ पे रखाएगा, उसमें आप समझ लीजिए कि ये जाइंट गोरामी वहाँ पे चले जाएगा। ये जो आप मेरी प्यारी सी जाइंट गोरामी देख रहे हैं, तीन साढ़े तीन साल होने वाला है इसका, तीन साल शायद होने वाला है अप्रैल में। तो ये वाला जाइंट गोरामी जो है, ये जाइंट गोरामी जो न्यू फोर फीट का टैंक आएगा जो मैं ऐड करने दिया था उसमें चले जाएगा। तो एक चार फीट का टैंक तो ख़त्म हो गया, यानी हमारे पास अब ये तीन फीट का टैंक है, ये चार फीट का टैंक है और ये एक चार फीट का टैंक है। तो मैं सोच रहा हूँ कि इसमें जो है मैं ऑस्कर रख देता हूँ, ठीक है, ऑस्कर रख देते हैं। और ऑस्कर का सबसे अच्छा कोई ग्रुपिंग वाला अगर फिशेज है तो वो आप सब कमेंट करके बताइए, क्या सिल्वर डॉलर रह सकती है इसमें ऑस्कर के साथ, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। इसमें गोल्ड फिश है फिलहाल, तो ऑस्कर और सिल्वर डॉलर का कॉम्बिनेशन इस चार फीट टैंक में मुझे लगता है अच्छा लगेगा देखने में। तो आप सब बताएं, या सिर्फ सिल्वर डॉलर रखें, ये भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है।
उसके बाद ये टैंक जो बचा, जो जो अभी आप देख पा रहे हैं, इसमें मैं अपनी जितनी भी पुरानी सिकलेट फिशेस थी, आपको याद होगा इस वाले टैंक में था पैरेट, सिवरम, तो ये सब मैं इसमें डाल दूंगा। यानी ऑस्कर को छोड़ करके जो भी मछली बचा, जैसे ग्रीन टेरर है, पैरेट फिशेज है, आ, उसके बाद रेड टेल शार्क है, उसके बाद यहाँ आ जाइए, यहाँ सारी फिशेज है, सिवरम फिशेज, कॉन्विक्ट सिकलेड है, ज्वेल सिकलेड है, पोलर पैरेट है। तो ये सब मैं सोच रहा हूँ, टेक्सास भी होगी किसी साइड छुपी हुई, वो हमेशा छुपी ही रहती है, ठीक है। तो टेक्सास हो गया। तो अगर ये सब सारा फिश जो भी आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये सारा फिश और आ, ये पैरेट और जो भी है ग्रीन टेरर, इस वाले टैंक में मैं शिफ्ट कर देता हूँ, क्योंकि इस टैंक की चौड़ाई पंद्रह इंचेज है। पैरेट उतनी चौड़ी तो होती नहीं है, ऑस्कर तो बहुत बड़ी हो जाती है। तो क्या ऑस्कर रखूँ? अगर ऑस्कर रखूँगा तो फिर ऑस्कर के साथ कौन सा फिशेस रखूँ ये भी बताएंगे आप सब। और नहीं तो दूसरा ऑप्शन मैं ये सोच रहा था कि इसमें कोई कार्प फिशेस का सेटअप करूँ, कोई कार्प और शार्क का, ठीक है, अल्बाइनो शार्क, टाइगर शार्क जो कि मेरे पास है भी, तो वो उसका सेटअप करूं और कोई कार्प फिशेस लाऊं, खूबसूरत कोई कार्प, बड़ी पूंछ वाली। आप जो बोलेंगे वो मैं कर दूंगा। या तो इसमें ऑस्कर रहेगी या डॉलर रहेगा, अगर दोनों साथ में रहता है तो ये भी बताइए मुझे। दूसरी बात, इसमें मैं अगर ये दोनों छुड़ा करके मैं अगला जो फिशेज ऐड करूंगा वो कोई कार्प होगा और शार्क होगा, ये दो का कॉम्बिनेशन भी मैं ऐड कर सकता हूँ। तब जाइंट गुरामी को मैं इसी में टैंक में छोड़ दूंगा। और एक और जो चार फीट का टैंक आएगा जो मैं आपको सबके साथ शेयर किया, उसमें मैं ये ऑस्कर शिफ्ट कर दूंगा। तो जो भी आप बोलेंगे बताइए। और ये भी बताइए कि बार बार फिशेस तो चेंज करना नहीं है, छोटे साइज़ का फिश ला करके इसको बड़ा करना है, ठीक है। तो जो भी है सजेशन आप देते रहिए, बार बार चेंज करूं या ना करूं, बार बार फिशेस को चेंज करूं या ना करूं। मैं सोच रहा था कि अब अब जो हमारा चैनल है Rishav fish keeping, जिस पे आप वीडियो देख रहे हैं, मैं सोच रहा हूँ कि अब से जो जो फिशेस होती है उसका एक स्पेशल टैंक बना दिया जाए और उस टैंक में उस मछली को ऐड कर दिया जाए और बार बार चेंज नहीं किया जाए, ठीक है। इससे ये होगा क्या, एक तो हमारी पेट्स काफ़ी दिन तक रह जाएगी और जब बड़ी होगी तो आप सबको देखने में भी मज़ा आएगा। तो मैं यही सोच रहा हूँ, क्या मेरा सोचना सही है ये भी आप कमेंट करके बताइए। Arowana तो अब नहीं रही, Arowana का टैंक बाद में फिर सेटअप करेंगे, इसे अभी मैं हटाने वाला हूँ। इसमें parrot fish से बहुत लड़ाई हो रहा था तो इसलिए मैं अलग से इसको रख दिया था। और ये पचास रुपये वाला जो प्लांटेड एक्वेरियम था वो है, पता नहीं आपको दिख रही है कि नहीं, क्योंकि मैं बल्ब जला दूँ। इसमें फिफ्टी रुपीज़ वाला प्लांटेड एक्वेरियम है जो हम सब सेट किए थे। इसमें एक मछली भी है, गांव की गुरामी मछली है, आपको दिखेगी नहीं, इसमें साफ साफ अंदर में है।
ये मछली जंप कर जाती है। आई थिंक दिखना चाहिए, पता नहीं, मैं क्लीन करूंगा फिर आपको मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये सारी फिशेज है यहाँ, सिवरम, सिक्लेड, कॉन्विक्ट सिक्लेड। अब आप सब बताइए क्या किया जाए। तो ये टैंक का हो गया, इस स्पेसिफाइड टैंक का हो गया। क्या मैं हर एक फिशेस के लिए अलग अलग टैंक शिफ्ट कर दूं, जितने भी अभी मेरे पास टैंक है उसके अनुसार फिश, और कौन सी फिश रहेगी ये भी आप सब कमेंट करके बताएंगे। ऑस्कर, उसमें ऑस्कर डॉलर सही रहेगा या कोई कारफिश शार्क सही रहेगा, सबसे पहला ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा, इसमें मैं अपनी पुरानी जितने भी अमेरिकन सिक्लेड है उसका शिफ्ट कर देता हूँ अच्छे ढंग से, हाइडिंग प्लेस वगैरह स्टोन वगैरह ऐड करके, जैसे वहाँ पे है। parrot फिशेस है, शार्क है, शार्क को मैं हटा दूंगा, ग्रीन टेरर है, रेड टेल शार्क है। बाकी यहाँ पे जितने भी है फिश इसमें मैं रखा हूँ, जिसमें सिवरम फिशेस आपको नज़र आ रही होगी, jewel cichlid, convict cichlid, parrot fishes, उधर भी है ज्वेल सिक्लेड, और टेक्सास भी होगी किसी साइड पीछे, और वहाँ है, नहीं वो कॉन्विक्ट सिक्लेड ही है, किसी साइड होगी टैंक में। तो एक वो हो गया फिशेस। तो आप सब ज़रूर बताएंगे कि क्या क्या करें। ये सारा एक टैंक में हो जाएगा, और एक जो चार फीट का टैंक आएगा जो यहाँ पे रखाएगा, या इसी को मैं ऊपर कर दूंगा और बाकी जो न्यू टैंक आएगा उसको मैं नीचे रख दूंगा। तो उसमें मैं या तो जाइंट गुरामी रख सकता हूँ, या जाइंट गुरामी वो तीन फीट वाले टैंक में ठीक है, ये भी बताएंगे हमें। अगर तीन फीट वाले टैंक में सही है जाइंट गुरामी, तो ये जो नया चार फीट का टैंक आएगा इसमें मैं ऑस्कर शिफ्ट कर दूंगा, अगर इसमें नहीं किया तो। आई होप कि समझ में आ गया होगा। और इससे जो फिशेस खाली हो जाएगी, तो इस वाले टैंक में कौन सा फिशेस आप देखना चाहते हैं, क्या फ्लावर हॉर्न फिर से लेते हूँ मैं, आ, ये भी आप कमेंट कीजिए। फ्लावर हॉर्न सही रहेगी इस टैंक के लिए। मैं जो भी फिशेस लाना चाहता हूँ, अब सोचता हूँ कि मेरे घर में काफ़ी समय तक रहे, जैसे ऑस्कर वगैरह जो है मेरे पास बहुत पहले से सात साल से रही है, और ये जाइंट गुरामी का खुद ही हो चुका है लगभग तीन साल। तो इस वजह से मैं सोच रहा हूँ कि अब सारे फिशेस को एक जगह फिक्स करूँ और इसे बड़ा करूँ, मतलब छोटे से बड़े करते हुए देखेंगे तो थोड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा, मज़ा आएगा। तो आप सब ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। एक और मेरे पास प्लांटेड एक्वेरियम है यहाँ, इसमें गप्पी फिशेस है। आ, एक मिनट मैं आप सबके लिए लाइट जला दूँ। गप्पी फिशेस का इसमें ब्रीडिंग का है, तो देखते हैं गप्पी फिशेस का क्या होता है। ये प्लांटेड एक्वेरियम है, ये मत समझिएगा ये जंगल कहाँ से आ गया, ये बस मैं प्लांट को स्टोर किया हूँ, बाकी लगा हुआ है प्लांट, इसे मैं अभी हटाऊंगा थोड़े देर में। आ, इसमें कुछ भी नहीं है, ये सारा सिर्फ रख दिया हूँ कि आ, तीन फीट का एक्वेरियम है एक, उसमें मैं इस प्लांट को एडजस्ट करूँगा। तो ये है आपका प्लांटेड एक्वेरियम। तो फाइनली आप सब ज़रूर कमेंट करके बताएंगे, एक अच्छे ढंग से सजेशन देते हैं तो मैं उसको फॉलो कर पाऊँगा और उससे मुझे समझ में भी आएगा। और ये मेरी है छोटी सी छोटी मछली स्टोर करने का, इसमें जेबरा फिशेज और वीडो टेट्रा है। आ, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ लाइट जला करके। ये खूबसूरत है, बस इसका पानी कम हो गया है थोड़ा सा। एक मिनट, ये जल गया बल्ब और ये है मेरी स्मॉल साइज की फिशेस। बहुत दिन पहले सेटअप किया था। ये है मेरी देसी गुरामी, इसमें है जेबरा फिशेस और वीडो टेट्रा है जो कि इधर उधर घूम रही होगी। अभी मैं इसमें पानी थोड़ा भर देता हूँ ताकि फिशेस को तैरने में ज़्यादा डिफ़िकल्टी ना हो। बाकी आप सब कमेंट कीजिए, मॉन्स्टर फिशेस रखने में बहुत समस्या होती है, ये बात रियल है। मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप सबको कि अभी तक मैं moster fish keep करके क्या क्या सिखाऊं और कितना ज़्यादा मेहनत लगता है। आ, ये नहीं है कि आप आसानी से रख लेंगे, गोल्ड फिश और शार्क फिशेज नहीं है, आ, समझ गए? तो ऐसा नहीं है कि आराम से रह जाती है, बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, हाइडिंग प्लेस है, फूड हो, तो सब कुछ देखना पड़ता है। और ये है मेरी ऑस्कर। बाकी जितना भी मैं प्रश्न पूछा आप सब ज़रूर बताएंगे मुझे। और आखिरी बार इस Arowana को देखते हैं और फिर वीडियो का करते हैं अंत। अब मैं इसे Arowana को जाता हूँ सॉइल के अंदर डाल दूंगा। चलिए अब जो भी हो गया सो हो गया, मुझे नहीं पता, अंदर से दुख तो है पर क्या कर सकते हैं इसमें मैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इस वीडियो को लाइक कर लेंगे। Thank you so much.